ओम नमः शिवाय। नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल PURITY OF LIFE में मैं Neelam Shukla आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, प्रदोष का व्रत भगवान शिव को और माता पार्वती को समर्पित होता है। ऐसा कहा जाता है कि शिव और पार्वती की कृपा पाने का सबसे जो श्रेष्ठ व्रत है वो प्रदोष का व्रत है। हर महीने की त्रयोदशी तिथि को प्रदोष का व्रत किया जाता है। त्रयोदशी तिथि जो कि भगवान शिव को अत्यंत प्रिय है, दोनों ही पक्षों में आती है, कृष्ण पक्ष में भी और शुक्ल पक्ष में भी। दोनों पक्षों के व्रत बहुत से भक्त हैं जो धारण करते हैं। कई भक्त ऐसे भी हैं जो एक पक्ष का प्रदोष व्रत भी धारण करते हैं। तो जैसी भी आपकी इच्छा हो आप व्रत धारण कर सकते हैं प्रदोष का। लेकिन प्रदोष व्रत अगर आप नहीं भी कर पाते हैं तो भी आपको भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा त्रयोदशी तिथि की संध्या काल में जरूर करनी चाहिए। ऐसा कहा जाता है कि प्रदोष काल में भगवान शिव की पूजा आराधना करने से हर प्रकार की कामना पूर्ण होती है। तो आज की वीडियो में आप जानेंगे प्रदोष व्रत के बारे में, जो कि श्रावण मास का अंतिम प्रदोष है। श्रावण मास का अंतिम प्रदोष व्रत कब है, त्रयोदशी की तिथि कब प्रारंभ हो रही है, कब समाप्त हो रही है, व्रत आपको कब धारण करना है और पूजा का यानी कि प्रदोष काल की पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है। आज के दिन आपको किस प्रकार से भगवान शिव की पूजा आराधना करनी चाहिए, किन मंत्रों का जप करना चाहिए और कौन सा उपाय करें जिससे कि भगवान शिव की विशेष कृपा आपको प्राप्त हो और आपको आपके किए गए व्रत का संपूर्ण फल प्राप्त हो। व्रत अगर आप धारण करते हैं तो व्रत में क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए और व्रत खोलने का शुभ मुहूर्त क्या है, ये संपूर्ण जानकारी आपको आज की वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, पूरा ज़रूर देखिए। अच्छी लगे वीडियो तो लाइक भी ज़रूर कीजिए और हाँ, शेयर भी ज़रूर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो भी नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त होगी। तो सबसे पहले जानते हैं प्रदोष व्रत के शुभ मुहूर्त के बारे में। त्रयोदशी की तिथि कब प्रारंभ होगी, कब समाप्त होगी और व्रत आप कब धारण कर रहे हैं। देखिए, श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि प्रारंभ हो रही है 28 अगस्त को शाम छह बजकर तेईस मिनट पर और समाप्त होगी 29 अगस्त को दोपहर में दो बजकर अड़तालीस मिनट पर। तो प्रदोष का व्रत हमें कब धारण करना चाहिए? देखिए, शास्त्रों के अनुसार जब संध्या काल में यानी कि प्रदोष काल में त्रयोदशी तिथि व्याप्त होती है उसी दिन प्रदोष का व्रत धारण किया जाता है। तो ऐसे में प्रदोष का व्रत हम 28 अगस्त 2023 को धारण करेंगे, जो कि सोमवार का दिन होगा। और इस बार का जो प्रदोष है सोम प्रदोष का व्रत होगा। सोम प्रदोष का व्रत आप सभी जानते हैं कितना महत्वपूर्ण होता है। शास्त्रों के अनुसार किसी भी प्रकार की मनोकामना हो, चाहे सुख समृद्धि की कामना हो, संतान की कामना हो, सौभाग्य की कामना हो, मन चाहे जीवन साथी की कामना हो, अपार धन संपदा की कामना हो, या कोई भी और मनोकामना हो, कोई भी विशेष मनोकामना हो, आप अगर सोम प्रदोष का व्रत धारण करते हैं तो हर प्रकार की कामना पूर्ण हो जाती है। और हाँ, अगर आप किसी भी कारणवश व्रत नहीं कर पाते हैं प्रदोष का, तो शाम को संध्या काल में मात्र पूजा आराधना भी कर लेते हैं, तब भी भगवान शिव की कृपा से हर प्रकार की कामना आपकी पूर्ण हो जाती है। तो व्रत नहीं करते हैं तो भी पूजा आपको जरूर करना है। तो सावन मास का अंतिम सोमवार और सोम प्रदोष का व्रत, ये बहुत ही दुर्लभ और शुभ संयोग है। इस शुभ संयोग में अगर आप भगवान शिव की पूजा आराधना करते हैं, मंत्रों का जप करते हैं, उनका जलाभिषेक करते हैं, मंदिर में दीपदान करते हैं, तो हर प्रकार की कामना आपकी निश्चित ही पूर्ण होती है। तो प्रदोष व्रत के दिन यानी कि 28 अगस्त को प्रातःकाल जल्दी उठना है। सूर्योदय से पहले उठ जाइए या फिर ब्रह्म मुहूर्त में उठ जाइए। उठकर नित्य कर्मों से निवृत्त होकर स्नान कर लीजिए, साफ स्वच्छ वस्त्र धारण कर लीजिए। आज गंगा जल मिश्रित जल से स्नान करना चाहिए और शुभ रंगों के वस्त्र धारण करने चाहिए, मतलब काले और नीले रंग के वस्त्र छोड़कर बाकी कोई से भी शुभ रंगों का प्रयोग कीजिए। इसके बाद भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित कीजिए। अपने घर के मंदिर में एक शुद्ध घी का दीपक प्रज्वलित करके सबसे पहले अपने हाथ में जल और पुष्प लेकर व्रत का संकल्प ले लीजिए कि आज आप प्रदोष का व्रत धारण कर रहे हैं। अगर आपकी कोई भी विशेष मनोकामना हो तो अपनी मनोकामना भगवान शिव से कहिए और उनसे प्रार्थना कीजिए कि आपकी मनोकामना को पूर्ण करें। व्रत में पूजा पाठ में जाने अनजाने कोई भूल चूक हो जाती है तो इसके लिए क्षमा प्रार्थना कर लीजिए। और इसके बाद आपके हाथ में जो सामग्री है भगवान शिव के चरणों में अर्पित कर दीजिए। और हाँ, कई ऐसे भक्त हैं जो कि सोमवार और प्रदोष व्रत दोनों व्रत धारण करते हैं, तो उन्हें दोनों व्रत का संकल्प लेना है, मतलब सोमवार का भी संकल्प लीजिए और प्रदोष व्रत का भी संकल्प लीजिए। दोनों व्रत का संकल्प लेने के बाद अगर आप व्रत करते हैं तभी आपको दोनों व्रत का फल प्राप्त होता है। तो संकल्प के साथ ही व्रत शुरू कीजिएगा, इस बात का ध्यान रखिए। इसके बाद विधि विधान से भगवान शिव की पूजा आप चाहें तो घर में कर सकते हैं या फिर घर के आसपास कोई मंदिर है तो मंदिर में जाकर कर सकते हैं। दिन भर आपको व्रत रहना होता है। व्रत में आप फलाहार कर सकते हैं, कोई सा भी फल खा सकते हैं, जूस पी सकते हैं, फलों का रस ले सकते हैं, चाय ले सकते हैं, दूध पी सकते हैं, मतलब अपने इच्छा के अनुसार फलाहार और जलाहार के द्वारा आप व्रत धारण कर सकते हैं। शाम के समय प्रदोष काल प्रारंभ होने से पहले स्नान कर लीजिए, फिर साफ स्वच्छ वस्त्र धारण करके भगवान शिव की पूजा के लिए आप चाहें तो मंदिर जा सकते हैं या फिर घर में भी पूजा कर सकते हैं। मिट्टी का शिवलिंग बनाकर भी पूजा कर सकते हैं या फिर घर में शिवलिंग है तो उस शिवलिंग की भी पूजा कर सकते हैं। मतलब जैसी भी सुविधा आपके पास उपलब्ध हो, मंदिर जाना चाहे तो मंदिर चले जाइए या फिर घर में पूजा कर लीजिए। लेकिन हाँ, शाम की पूजा विशेष होती है क्योंकि प्रदोष काल की पूजा होती है, तो सामग्री सारी व्यवस्थित कर लीजिए, जैसे कि भांग, धतूरा, बिल्वपत्र, अक्षत, पुष्प, चंदन, भस्म, ये सभी सामग्री। इसी के साथ जलाभिषेक के लिए आप चाहें तो पंचामृत ले सकते हैं, कच्चा दूध ले सकते हैं या फिर दूध में केसर मिलाकर भी ले सकते हैं। जल से भी भगवान शिव का अभिषेक किया जा सकता है, मतलब जो भी सामग्री आपके पास उपलब्ध है उसी से आप भगवान शिव का अभिषेक कर सकते हैं।
शाम को जलाभिषेक जरूर कीजिए। सबसे पहले भगवान शिव का जलाभिषेक कीजिए, फिर अक्षत, चंदन, भस्म इत्यादि सभी चीज़ें एक एक करके भगवान शिव को अर्पित कीजिए। इसके बाद उन्हें फलों का, मिठाइयों का भोग लगा सकते हैं, चाहे तो खीर का भोग लगा सकते हैं, जो भी सामग्री आपके पास उपलब्ध हो। यथाशक्ति यथासंभव भगवान शिव की पूजा आराधना करने के बाद उनकी आरती कर लीजिए। और हाँ, प्रदोष व्रत की कथा भी जरूर सुननी चाहिए। पूजा करते समय मंत्रों का जप करते रहिए। कोई सा भी मंत्र आप जप सकते हैं, चाहे तो पंचाक्षर मंत्र नमः शिवाय या ओम नमः शिवाय, आप चाहें तो महामृत्युंजय मंत्र का जप कर सकते हैं, शिव तांडव स्तोत्र का पाठ कर सकते हैं या फिर शिव रुद्राष्टक का भी पाठ कर सकते हैं। शिव चालीसा का पाठ जरूर करना चाहिए और आप चाहे तो शिव सहस्त्र नाम का भी पाठ कर सकते हैं। शिव पुराण की कथा आप पढ़ सकते हैं, चाहे तो सुन भी सकते हैं। तो इस प्रकार से विधि विधान से भगवान शिव की पूजा आराधना करने के बाद कपूर से उनकी आरती कर लीजिए। व्रत में, पूजा पाठ में कोई भी भूल चूक जाने अनजाने हो जाती है, उसके लिए क्षमा प्रार्थना कर लीजिए। और हाँ, बात करें कि व्रत कब खोलना चाहिए तो देखिए, बहुत से भक्त हैं जो कि शाम को व्रत खोल लेते हैं, मतलब शाम की पूजा करने के बाद जो भगवान को भोग लगाते हैं खीर का या फिर हलवे का, उसी से अपना व्रत खोल लेते हैं। और कई भक्त हैं जो कि अगले दिन सुबह उठकर भगवान शिव की पूजा आराधना करने के बाद शुद्ध और सात्विक भोजन लेकर अपना व्रत खोलते हैं। तो आपने जिस प्रकार से भी व्रत शुरू किया है, मतलब पहले से अगर आप व्रत कर रहे हैं तो जिस प्रकार से भी आपने व्रत शुरू किया है उसी प्रकार से हर बार आपको नियम का पालन करना चाहिए, क्योंकि नियम हर बार बदले नहीं जाते हैं। और अब जानते हैं प्रदोष काल पूजा के शुभ मुहूर्त के बारे में। तो देखिए, शाम को छह बजकर तेईस मिनट पर त्रयोदशी तिथि प्रारंभ हो रही है, तो उसी के बाद प्रदोष काल की पूजा प्रारंभ होगी। तो छह बजकर पच्चीस मिनट से रात्रि आठ बजकर तीस मिनट तक प्रदोष काल की पूजा का शुभ मुहूर्त है। इसी शुभ मुहूर्त में आपको भगवान शिव की पूजा आराधना प्रारंभ कर देनी चाहिए। पूजा फिर आप चाहे कितनी भी देर करें, लेकिन शुभ मुहूर्त में आपकी पूजा प्रारंभ हो जाए, बस इस बात का ध्यान रखिए। और हाँ, सोम प्रदोष है तो भगवान शिव को सफेद पुष्प अवश्य अर्पित करने चाहिए। इससे हर प्रकार की कामना पूर्ण होती है। संतान प्राप्ति की कामना है तो धतूरे का फल और धतूरे का पुष्प भगवान शिव को अवश्य अर्पित कीजिए। अगर अखंड सौभाग्य की कामना है तो माता पार्वती को लाल पुष्प, लाल गुड़हल या फिर गुलाब का पुष्प अर्पित कीजिए, सुहाग की सामग्री अर्पित कीजिए और सिंदूर अर्पित कीजिए। इससे पति पत्नी के रिश्ते मधुर भी होते हैं और अखंड सौभाग्य की प्राप्ति भी होती है। मन चाहे जीवन साथी की कामना है तो दूध में केसर मिलाकर भगवान शिव का अभिषेक कीजिए, सफेद पुष्प भगवान शिव को अर्पित कीजिए, पीला कनेर का पुष्प भगवान शिव को अर्पित कीजिए और इसी के साथ माता पार्वती को लाल पुष्प अवश्य अर्पित कीजिए। और धन संपदा की कामना अगर आपको है, मतलब अपार धन संपदा चाहते हैं, तो भगवान शिव का अभिषेक गन्ने के रस से कीजिए और शिवलिंग के सामने खड़े होकर या बैठकर श्री सूक्त का कम से कम तीन बार पाठ कीजिए। और हाँ, जिन भक्तों को सरकारी नौकरी की कामना है, बहुत समय से प्रयास कर रहे हैं और सफलता नहीं मिल रही है, तो उन्हें गंगा जल में थोड़ा जल मिलाकर उसमें लाल चंदन डालकर भगवान शिव को अर्पित करना चाहिए, मतलब इसी से भगवान शिव का अभिषेक करना चाहिए। और हाँ, सरकारी नौकरी के लिए आप लाल आंकड़े का पुष्प भगवान शिव को अर्पित कीजिए। आंकड़े दो तरह के होते हैं, सफ़ेद और लाल। तो लाल वाले जो आंकड़े के पुष्प होते हैं वो शिवलिंग पर अर्पित करने से सरकारी नौकरी में आ रही बाधाएं दूर होती हैं, क्योंकि सूर्य मजबूत होता है। तो सूर्य जन्म कुंडली में किसी भी प्रकार से कमजोर है मान प्रतिष्ठा में कमी आ रही है, सरकारी नौकरी नहीं मिल रही है, संतान प्राप्ति में बाधा है, तो ऐसे में आपको लाल आंकड़े के पुष्प शिवलिंग पर जरूर अर्पित करने चाहिए। तो श्रावण मास का अंतिम प्रदोष सोम प्रदोष है, जो हर प्रकार की कामना को पूर्ण करने वाला है। किसी भी प्रकार की आपकी मनोकामना हो या फिर निष्काम भाव से भी भगवान शिव की पूजा आज आपको जरूर करनी चाहिए। तो उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए उपयोगी होगी। आने वाली वीडियो में आप सुनेंगे प्रदोष व्रत की कथा। मिलती हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।